Hello everyone, welcome back to my channel aspirants Udaan. तो एक नए दिन की शुरुआत आप सभी के साथ शुरुआत करते हैं आज के Currentaffair के साथ अपने दिन की। तो आज 25 जून के Currentaffair हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट Currentaffair के साथ। तो पहला Currentaffair है हमारा चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन, विश्व अर्थव्यवस्था पर ब्रिक्स के सदस्य समान नजरिया। बात करते हैं चौदहवें संस्करण की। जो चौदहवां ब्रिक्स संस्करण है, सबसे पहले ब्रिक्स क्या है? ब्रिक्स जो है पांच कंट्रियों का एक, जिसमें पांच कंट्रियां जो है इसके मेंबर्स हैं, वो एक एक गठन, एक संगठन है, ठीक है, जिसमें ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना, एस से साउथ अफ्रीका। अब बात करते हैं सबसे नए न्यूएस्ट मेंबर की, तो वो है हमारा साउथ अफ्रीका, ठीक है। अगर बात करती हूँ यहाँ पे कि कौन सा संस्करण हुआ, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस बार जो है 2022 में चौदहवां संस्करण हुआ। इसकी होस्टिंग की बात करते हैं तो होस्टिंग जो है शिंच शी जिनपिंग के द्वारा जो आ, हमारे कहाँ के चाइना के राष्ट्रपति हैं उनके द्वारा होस्टिंग की गई। बात करते हैं अगर तेरहवें संस्करण की, मैंने बताया पहले ब्रिक्स करता है रशिया, फिर इंडिया, फिर चाइना, फिर साउथ अफ्रीका। अगर तेरहवें संस्करण की बात करते हैं तो तेरहवां जो थी उसकी होस्टिंग जो है इंडिया ने की गई, इंडिया के द्वारा की गई। कौन सी? थर्टीन संस्करण के द्वारा। कौन? पीएम मोदी जी के द्वारा। जब से पीएम मोदी जी हैं तो उसका इसकी जो होस्टिंग है उन्हीं के द्वारा की गई है, ठीक है। नेक्स्ट मैं बात करती हूँ कि यहाँ पे इस बार के ब्रिक्स में क्या बातें हुई और किस किस पर जो है चर्चा हुई। तो पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना के दुष्ट प्रभाव जो है अभी तक भी वैश्विक अर्थव्यवस्था में दिखाई दे रहे हैं और ब्रिक्स देश को ब्रिक्स और ब्रिक्स देश के बीच आपसी सहयोग वैश्विक पोस्ट कोविड रिकवरी में उपयोग योगदान दे सकता है। कौन सा? इस बार का जो ब्रिक्स सम्मेलन है। अगर मैं बात करूं करूंगी यहाँ पे और क्या कहा था पीएम पीएम मोदी जी के अनुसार, तो पीएम मोदी जी के अनुसार ब्रिक्स सदस्य राष्ट्र राष्ट्र विश्व अर्थव्यवस्था के प्रबंध के लिए समान दृष्टिकोण साझा करते हैं, ठीक है। तो हमारी यह जो आपको पता है कोविड की वजह से हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो पूरी तरह से मतलब वो अभी स्टेबल नहीं हो पा रही है। तो ये सब जो चर्चाएं हुई ये ब्रिक्स में हुई। और इस बार का जो ब्रिक्स है उसमें काफ़ी बदलाव किए गए ताकि जो हमारा ये ब्रिक्स संगठन है इसमें जो है सुधार सुधार हो और ज़्यादा, ठीक है। अगर बात करूँगी मैं ब्रिक्स कब फाउंड हुआ, तो इसकी फाउंडेशन हुई थी सिक्सटीन जून 2009 में, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पहली भारत नेपाल भारत गौरव पर्यटन पर्यटक ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई। तो भारत और नेपाल के बीच में पहले भी ट्रेन चलती है, बट ये जो है भारत की पहली है जिसको, क्योंकि ये भारत पर्यटक जो है ट्रेन है, मतलब भारत से नेपाल तक जो है पर्यटक जो घूमने जो चा जो ये मतलब जो हमारे यहाँ जो न्यू दिल्ली से न्यू दिल्ली से नेपाल स्टार्ट होगी इंडिया से, और जो नेपाल का नेपाल का जो जनकपुरी धाम है, जनकपुरी धाम वहाँ तक जाएगी। इसमें जो है यात्रियों को लेके जाया जाएगा। इसमें 500 यात्रियों को लेके जाएगा सबसे पहले जो जाएगी ट्रेन। और इसमें यह है कि जो भी भारत, जो भी हमारे, जो इंडिया और नेपाल में रामायण सर्किट से जुड़े स्थानों को पहली, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पहली भारत नेपाल भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई। तो बात करते हैं नेपाल और भारत के बीच में, पहले भी ट्रेन चली है बट ये जो है भारत गौरव पर्यटन ट्रेन जो है फर्स्ट टाइम चलेगी। मतलब भारत और नेपाल के बीच में यात्रियों को लिए, यात्रियों के लिए जो पर्यटक है उनके लिए जो है फर्स्ट ट्रेन बनी। तो सबसे पहले ट्रेन की बात हुई है तो ट्रेन की बात करते हैं हम। ट्रेन जो हमारी railway मंत्री हैं वो अश्विनी वैष्णव हैं और साथ में किसकी हमारी संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए जो है ये पहल की गई। तो साथ में कौन थे उनके, जो हमारे संस्कृति मंत्री हैं वो वो है किशन रेड्डी जी, जो है हमारे संस्कृति मंत्री। इन दोनों ने जो है साथ में इस चीज़ की पहल की और इस इस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। अगर बात करती हूँ इंडिया नेपाल में, तो रामायण सर्किट से जुड़े स्थानों को जोड़ने वाली किसके रामायण, मतलब जितने भी रामायण के जो रामायण के टाइम में, रामायण टाइम में जो भी राम भगवान जी से जितने भी प्लेस जो जुड़े हैं, तो वही जुड़े स्थानों को जोड़ने के लिए, मतलब क्योंकि रामायण का जो है बहुत से ज़्यादा जो चीज़ें हैं भारत के ऊपरी ऊपरी एरिया में और साथ में नेपाल तक जो है सीमित है, नेपाल तक फैली हुई हैं। तो इन स्थानों को जो है जोड़ने के लिए जो है इस ट्रेन की पहल की गई है। तो फर्स्ट टाइम जो है मैंने बताया कि दिल्ली से जो है ये कहाँ तक, दिल्ली के दिल्ली से जो है पचास पर्यटकों को लेकर भारत गौरव ट्रेन जो है नेपाल के जनकपुरी धाम railway स्टेशन पर पहुंचेगी। अगर बात करते हैं तो ये क्यों है, इसका उद्देश्य क्या है, तो यात्रियों को भगवान राम के भगवान राम के जीवन से जुड़े भगवान राम के जीवन से जुड़े पवित्र स्थानों पर ले जाने के लिए ये पहल की गई है। ठीक है, अगर थोड़ी सी बात करेंगे इस ट्रेन के बारे में, तो इसमें जो है 600 यात्रियों के रहने की क्षमता है, जिसको इस ट्रेन को जो है 18 दिन का सफ़र हुआ होगा, जिसके जो अगर बात करेंगे कितने उसका खर्चा होगा, तो बासठ हज़ार तीन सौ सत्तर जो रुपये जो होगा एक पर पर्सन का खर्चा होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीवा टेक 2020 सम्मेलन भारत को वर्ष के नए देश के रूप में मान्यता मिली। मीन्स कि क्या हुआ कि यूरोप के सबसे बड़े स्टार्टअप समिट वीवा टेक 2020 कहाँ पे, वीवा टेक कहाँ का वो है, आ, क्या यूरोप का जो है सम्मेलन है, यूरोप का सम्मेलन है। तो वहाँ पे क्या हुआ कि विवाटेक 2020 में भारत को जो है वर्ष का देश, ये बहुत बहुत बड़ी बात है, वर्ष का जो देश है के रूप में मान्यता दी गई। 2022 में भारत को वर्ष का देश नामित किया जाना एक बहुत बड़े सम्मान की बात है। यह दुनिया में इसीलिए पॉसिबल हो चुक हुआ कि भारतीय जो स्टार्टअप के योगदान के कारण। क्यों पॉसिबल हुआ? जो भारतीय स्टार्टअप है उन्हीं के कारण यह पॉसिबल हुआ। इन्होंने जो है फ्रांस के पेरिस में जो है भारत मंडप का उद्घाटन किया। किसने? अश्विनी वैष्णव के द्वारा इसका भारत मंडप का उद्घाटन किया गया। कहाँ पे? पेरिस, फ्रांस में। अगर बात करती हूँ मैं यहाँ पे तो 65 इंडिया के स्टार्टअप पार्टिसिपेट करेंगे। कहाँ पे? इस जो इस सम, इस सम्मेलन में जो है 65 इंडिया के स्टार्टअप जो है पार्टिसिपेट करेंगे, यूनिक पार्टिसिपेट करेंगे। मैंने बात की थी 100 से अधिक स्टार्टअप जो है, अधिक जो है वो यूनिकॉर्न यूनिकॉर्न स्टार्टअप है इंडिया के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कश्मीर कश्मीर 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। जैसे ब्रिक्स में पाँच थे तो जी ट्वेंटी में क्या है, बीस कंट्री जो बीस कंट्रियों का जो है हमारा संगठन है, ठीक है। इसमें बात की गई जो जी ट्वेंटी की two thousand thirteen twenty three जो आने वाले टाइम की जो मेज़बानी होगा वो कौन करेगा? इंडिया करेगा। इंडिया में कौन? तो ये कश्मीर जो है इसकी मेज़बानी करेगा। अगर मैं बात करूँ जी ट्वेंटी, तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की बैठक एक प्रभावशाली समूह जो दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं को, जो भी दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्थाएं हैं, व्यवस्थाओं को एक साथ लाता है, ठीक है, एक साथ जो है लाता है। अगले वर्ष 2023 के लिए जो है वो जे एंड के में आयोजित किया जाएगा। मतलब कहाँ पे? जो कश्मीर में जो है ये आयोजित किया जाएगा। जे एंड के के संस, जो हमारा संस्करण ने जे एंड के के सॉरी जे एंड के के सरकार ने जो है वहाँ होने वाली जी ट्वेंटी बैठक के लिए पाँच सदस्यीय उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है। किसने? जो जम्मू कश्मीर सरकार है उसने इसी सम्मेलन के लिए जो पा, पाँच सदस्यीय जो है एक समिति का गठन किया है। बात करती हूँ यहाँ पे हमारे केंद्रीय और वाणिज्य मंत्री, तो वो कौन है? वो है हमारे पीयूष गोयल, ठीक है, पीयूष गोयल जो है हमारे केंद्रीय और वाणिज्य मंत्री है। तो उन उनके जो जी ट्वेंटी हुई थी हमारी पिछले साल की, उसमें जो है भारत का शेरपा जो है किसको नियुक्त किया गया है? तो पीयूष गोयल जी को नियुक्त किया गया। उनके जो हमारे विदेश मंत्री ने कहा कि भारत जो है एक दिसंबर 2022 से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा और वर्ष 2023 में पहली बार जी ट्वेंटी नेताओं के शिखर सम्मेलन का आयोजन करेगा। कौन है? जी ट्वेंटी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा विश्व स्वर्ण परिषद की रिपोर्ट, वैश्विक स्वर्ण पुनर्चक्रण में भारत चौथे स्थान पर। तो W G C world gold council के अनुसार, रिपोर्ट के अनुसार भारत दुनिया में फोर्थ पोजीशन पे सबसे बड़ा रिसाइकलर बनकर उभरा है और 2021 में देश ने जो है 75 टन रिसाइकलिंग किया है। डब्ल्यू जी सी की गोल्ड रिफाइनिंग एंड रिसाइकलिंग शीर्ष वाली रिपोर्ट के अनुसार जो हमारी फर्स्ट पोजीशन पर है वर्ल्ड में, फर्स्ट पोजीशन पर एक सौ अठासठ टन के साथ जो है चाइना है। सेकंड की बात करेंगे तो एट्टी टन के साथ इटली है और अगर थर्ड पोजीशन की बात करूँगी तो अठहत्तर टन के साथ जो है अमेरिका है। ठीक है, और सेवेंटी फोर जो टन, सेवेंटी फाइव टन जो है वो किसने, तो वो है इंडिया। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं, अगर थोड़ा सा हम यहाँ पे डब्ल्यू जी सी के बारे में बात करेंगे तो डब्ल्यू जी सी का हेडक्वार्टर जो है वो लंदन में है। ठीक है, लंदन में है, यूके में। और फाउंड कब हुआ तो 1987 को ये फाउंड हुआ। अगर इसके सीईओ की बात करूँगी तो डेविड टैट जो है, डेविड टैट जो है वो इसके सीईओ हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पीयूष गोयल ने बेल्जियम में मेगा फेस्टिवल का, सॉरी मैंगो फेस्टिवल का किया उद्घाटन। तो अगर बात करते हैं सबसे पहले पीयूष गोयल, तो मैंने पिछले क्वेश्चन में भी आपको बताया पीयूष गोयल कौन है, हमारे केंद्रीय और वाणिज्य मंत्री जो है वो पीयूष गोयल है। तो पीयूष गोयल ने बेल्जियम में मैंगो फेस्टिवल का क्या किया, उद्घाटन किया। तो अब बात करते हैं कि जो केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल गोयल जी ने यूरोप, यूरोपीय लोगों के बीच में जो हम मैंगो की, मैंगो के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए जो है यूरोप में भारतीय आमों मार्केट, जो भारत में जो मैंगो मार्केट है, भारतीय मैंगो जो है उनकी मार्केट जो है कहाँ पे, यूरोप में जो है स्थापित की, स्थापित करने के लिए, अभी की नहीं है, स्थापित करने के लिए बेल्जियम के ब्रुसेल में मैंगो फेस्टिवल का, मैंगो फेस्टिवल का उद्घाटन किया है। ठीक है, किसने, पीयूष गोयल ने। भारत विश्व में एक बड़ा आपूर्तिकर्ता है, एक सबसे, भारत भी जो है वर्ल्ड में जो है अच्छे तौर पर जो है प्रोड्यूस करता है मैंगो, लेकिन अधिकांश आय जो है यूरोप के बजाय मध्य पूर्व में ही समाप्त हो जाती है। क्या हुआ कि मध्य पूर्व में ही यूरोप तक पहुँचने पहुँचते उससे पहले जो है मध्य पूर्व में ही समाप्त हो जाती है। ठीक है, तो इसको बढ़ावा देने के लिए जो पीयूष गोयल है इसने इस चीज़ का उद्घाटन किया मैंगो फेस्टिवल का, और आने वाले टाइम पे जो है यूरोप में भारतीय आमों की मार्केट भी स्थापित हो गई। साथ में अगर हम बात करेंगे, इन्होंने साथ में जो है जो 12 जीआई टैग वाली चीज़ें हैं, वस्तुएं हैं, उनका भी प्रदर्शन किया। ठीक है, अगर जीआई टैग के एक्ट की बात करूंगी तो कौन सा एक्ट है, 1999। अगर इसकी जीएसटी की, जीएसटी की अगर कौन सा वो है हमारा कौन सी अमेंडमेंट है? तो वन ज़ीरो वन जो है जीएसटी की अमेंडमेंट है। अब मैं थोड़ी सी अगर प्रजातियों के बारे में बात कर लेते हैं, अगर इंडिया में जो है जैसे भी आंध्र प्रदेश है हमारा, तो आंध्र प्रदेश में कौन सी प्रजाति होती है? बंगनपल्ली जो होती है वो आंध्र प्रदेश में होती है। यूपी की बात करेंगे तो दशहरी आम जो होते हैं यूपी की प्रजाति है। ओडिशा की बात करेंगे तो ओडिशा में आम्रपाली, लक्ष्मण लक्ष्मण भोग, जो हिमसागर, ये सब जो है ओडिशा की जो है प्रजातियाँ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर, पर आते हैं अपने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दिल्ली हवाई अड्डा दिल्ली हवाई अड्डा पूरी तरह से हाइड्रो और सौर ऊर्जा से चलने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया। तो कौन सा हवाई अड्डा? दिल्ली हवाई अड्डा पूरी तरह से, ठीक है। अब बात करते हैं दिल्ली हवाई अड्डा या इंद्र, एक और हवाई अड्डा है दिल्ली के साथ, तो इंद्र जो इंदिरा गांगुली इंटरनेशनल हवाई अड्डा है, इस महीने से पूरी तरह से जो है से जल और सौर ऊर्जा से चलित चलने वाला देश का पहला फर्स्ट एयरपोर्ट है, याद रखना, हवाई अड्डा बन गया है। यह कदम जो है किसकी पहल से शुरू हुआ? तो हमारी जो हमारा क्या टारगेट है कि 2030 तक जो है हम net zero carbon emission airport, जो हमारे net net zero carbon emission है उसकी पहल से जो है ये इंडिया का फर्स्ट एयरपोर्ट बन गया है। इसका ये फर्स्ट एयरपोर्ट ने अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए इस जो है पहल स्टार्ट कर दी है। यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट पॉइंट बनता है HP के लिए कि दो हज़ार छत्तीस दो हज़ार छत्तीस तक हवाई अड्डे के लिए पन पन बिजली की आपूर्ति के लिए हिमाचल प्रदेश की एक जल विद्युत उत्पादन कंपनी के साथ इसका जो है समझौता किया गया। इस पर जो है एक दीर्घकालीन समझौता जो है किया गया। किसके साथ? हिमाचल प्रदेश के, हिमाचल प्रदेश ने किसके साथ? जल, एक जल विद्युत उत्पादक कंपनी के साथ, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट याद रखना। तो ये थे आज के हमारे Currentaffair. होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को अच्छी, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी होगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys.